अधिन आपको लगीन प्रकासर की रूप में 7D एक्जरसाइज में कुछल नमबर 29 सिप्टीश करने जा रहा हूं कुछल नमबर 29 आपका है A प्लस B साइल इंवर्स X की होल पाउपर हैं अपान में आपका है अपान में आपका है अंडर रूप में 1-X की पावर 2 इस पूरे को आपको टी की पावर एंड बन जाएगा तो चैसे ही सिंगल वेरेशन सेम पारमेट बनेगा जब तक सिंगल वेरेशन नहीं बनेगा तब तक कुछ नहीं होगा और जब तक पहुंचेंगे नहीं इंट्रीकेशन कभी होगा नहीं तो मैंने बताया था कि X की पावर N इसकी पावर N, D, X का फामुला क्या होता है एक्स की पावर आपका होगा N प्लस 1 अपान आपका N प्लस 1 N प्लस C तो जब यह फामुला बनेगा तब ही तो लगेगा अगर मैं यहाँ पर इसको मैं आपका T की पावर आपका क्या हो जाएगा अगर मैं इसको T लेक्ट करता हूं तो देखिए T की पावर आपका N हो जाएगा आप सिंगल गौरीशन सेंब बनाने के लिए वान पान बन वाईरा एसकी पावर टू डियक्स डिकी के इक पर होना चाहिए कि वाथ तो मैं आपसे कह रहा हूं कि सिंगल गौरीशन सेंब पार में इसका इंत्रीकेशन जनरेट वाई मैं को ऑदा पी स्कॉर है जैसे ही मैंने सब्सक्राइब करते ही एक डिफिल्सेशन जीरो होगा भी अपनी प्लेस पर है साइन इन्वर्स एक्सक्राइब अंदर रूट बन माइनस एक्सक्राइब और दी एक्स इसक्राइब आपका वर्पान भी डिटी आग्या वरपां विद्टी अब देखें सेम्पार्मेट पेज़िए अब यहां पर क्या होगा कि वह अपन अपान वी डिटी अब यह फावला वनगया इसको आप डिफिन्सेट करेंगे तो आसानी से हो जाएगा इंटिरेट करेंगे वन अपान बी ती की पावर एन प्लस वन अपान एन प्लस वन एन प्लस सी आपका हो गया कि की प्लीचे पेस्पर आपने क्या लिट किया था और अपान में आपका एन प्लस वन एन प्लस सी तो यह इसका एक्जैक्री आंसर होगा इसकी इसार्ट ले लिया करें काशिट की पावर 4x 2x dx यह कुश्य नुमर आपका 30 है इसका हम इंट्रिगेशन करना है तो तो में नो डाउंट यहां पर द्यान दें तो अलेट तो 2x इसको टो तो 2dx इसको टोटी हो गया तो dx इक्षक्व आपका आप यहां पर दिखें इसको पुटब करते हैं तो यह 1 वाई 2 और कॉसेग स्क्वाइड टी आपका डिटी हो गया कासिक की पावर 4 तो डिटी हो गया मैं वाई 2 और कॉसेग そकॉई अच्टॉ कासिक स्कॉई टी इन्टू कासिक स्कॉई टी पी ने व्रेकिया एंगा को दना चाहता है काशिक स्कॉर्ए रख साइक फामूला होता है वॉन प्लस काट स्कॉर्ए टी यह आपका हो गया काशिक स्कॉर्ए टी एंड डीडी अब मैं इसका अंदर मॉंटीप्लाइब कर रहा हूं हैं कि कॉस있는खर व्टी और इस्कों mij अंगल ने जाता हम मैं है काश्ट इस्वार्टी अब का विश्टगी ती है यह तो 1997 को सिजह हो गया यह तो आप देख रहें कान्सफ इसकर इसन क्या होगा काश्ट क्योंट होता है माइनस का कोड की कॉप सुदम और यहां पर ढिकिए पावर क्रॉन्स को सभीट करने का बंडा में आपको दाजाए लेकिन यहां पर किकिसको रेट करें अगर कॉप 안ब तो कहसे किस्हवाया जाएगा तो पहले से है तो अब उजिट पुदा लेना पड़ेगा लेट कॉट T इसकर टू आई कॉट T का क्या होगा कॉट X का डिपिल्सेशन क्या होता माइनस का कॉट सेक स्कॉएट T DT इसकर टू आपका हो गया D Y D Y अब देखें हमारी रिकॉयर क्या है का सिकॉयर कड़ से तो यहां से निगेटिव आप सैंगे जाएगा का सिकॉएट T DT की लिएखें माइनस का दी वाई अब मैं इसको प्रिया रखता हूं तो यह हो जाएगा माइनस माइनस का आपका हो जाएगा माइनस का हो जाएगा माइनस आपका माइनस 1 X 2 और इसको आपने टी लिफ्किया कौड को वाई लिफ्किया था तो य स्कॉईर हो जाएगा और शाथ में आ बार जाएगा दिवाई कासे इस पाइर सब्सक्राइब करना रहे गया है तो कैसे होगा कि वाई स्कॉर्टा हो जाएगा वाई क्यों कि वाई थ्री एंड प्लस सी तो चलिए देखते हैं माइनस टाफ वन बाइटू कोट की अब माईनस 1 बाइ 2 वाई दी माई क्य़ूब माई थॡ ए जाए माई कूव ह्ता एंड प्लस सी अब्ती केर रेच jerk क्या लेक्ट दिया था है तू एक आट क्योट को एस एंड प्लस सी यह इसका एक्जेक्टली आपका अन्सर होगा अर्यों के स्क्रिम साथ ले लिया करें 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 को किसें पावर 4x को सर्क किया लाँ यह पुष्ण भी आपका उसी तरह से होगा अर्यों के यह अफ्षण भी आपका उसी तरह से होगा से की पावर पोर को मैंने कि स्टिक स्कॉयर एक्स इंटो से किस्क्वार एक्स में व्लेट किया है तो सेट इसकोर ठीटा एक पर होता है वन प्लस टेन स्कॉयर है वाइट इटना है लिए प्लॉस टेन स्कॉर एक से नहीं यह बाइट टिकना वेट्टी आपका टिकना वेट्टी के एक वाडिन काम्मॉला जो होता है से प्लॉस टेन स्कॉर एक उसको मैंने यहां पर पुटप गिया है अब इसका उंदर मॉंटिप्लाइए कर दें इसको स्कॉर एक्स डिक्स प्लॉस एक स्कॉर एक्स एंटू 10 स्कॉर एक्स अब देखे यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि यह जो स्कॉर है इसका है इंटिकेशन आरड़ी आपको किलियर है कि 10 एक्स होगा सब्सक्राइब करते हैं यह सिंगल बन जाएगा तो साइड ने मैंने आप एलेट किया सब्सक्राइब करता हूं तो यह हो जाएगा टी स्कॉर डीटी कैसी इसको आपने टीट किया टी की पाउर टू हो गया अब यह का पन गया सिंगल वेरिएशन सेम फार मेट इच्सकार इंटीगेशन और जनृट वाई मेट वाला पी स्कॉर ती की पावर टू का इंट्रीकेशन बहुत दार रता चुका हूँ पावर थी ये पांत्री एंड प्लस बंचे पादूले से ती क्यूब तो यह 10 क्यूब प्लस सी हो जाएगा यह आपका एक जैक्टरी सल्यूशन है यह कुशन नमबर आपका अब अब कुशन नमबर 32 साइन की पावर 2 x 3 x है और कास q x dx देखिए आप दोनों में पावर है और पावर स्कूर्टी लेट करते हैं लेकिन अब दोनों में पावर हैं यह होता है इसको कैसे करेंगे तो यह थोड़ा सा स्पेशल कुश्चन है इसको ध्यान देजें आप यहा आप काया है इसकी पावर साइन एक्स साइन एक्स पावर जो है आप टू आइ आपकी थ्री है इस कास qx को मैंने क्या किया कॉस इसको एक्स इंटू कॉस एक्स में आप यहां पर इसको तोड़ सकते हैं अर्यों के तो देकिए कि साइने पी होल पावर टू आई री इंटू कॉस इसको एक्स की लिए इसबात को यहां पर अच्छे से समझें कि कॉस इसक्वार होता है सब्सक्राइब नहीं है तो 100 पर साइनेक्स को टी रेट करना है तो साइनेक्स को आठी रेट करना है सब्सक्राइब CSKAइब साहिए रेट साइनेक्स को आपको हो गया dys ведь सायनेग्स को आपने थी लेट क्या साइनेक्स का इपनिसेशन कासेइड टी हर यह ओके 23 इनकिया दीटी तो जैसे एक टी रखेंगे टी की पावर क्या होगा टू आई त्री इंटू वन माइनस टी स्कायर एंड डी आरे ओके इसके प्लेश पर आप एक प्रेश किया और डी अब देखिए सिंगल वेरिशन से इंपार्मेट कर गया इसका अंगर मुल्टिप्लाइ कर दें तू की पावर थ्री डी टी माइनस टी की पावर हो जाएगा इसका इसे मुल्टिप्ला करेंगे तू प्लस टू प्लस टू इप्लाइट री और डी टी हो जाएगा अब देखिए इसका इंडिटी केसं क्या होगा वही इटा अट प्लस वन अपाँ एंड ग्लस माइनस टी की पावर कितना हो जाएगा तू तू दिए या 6 एट वाई 3 है अग्या अग्या आए अरी ओके सो जो डू डाउट इसको आप एंसम लेंगे तो टी की पावर आपका नीचे भी आपका 5 by 3 माइनस है इसमें फॉर्मॉला एप्लाई करते हैं तो T की पावर N प्लस 1 ये भी N प्लस 1 N के प्लेस पर 8 by 3 है N प्लस 3 आप इसको देखे ये 5 by 3 है तो आपका ये 3 by 5 हो जाएगा और T की पावर आपका 5 by 3 इसको भी सॉल्ट करते हैं तो ये 3 प्लस 1 11 हो जाएगा माइनस T की पावर 11 अपका नीचे आपका प्लस 3 को अगर प्लट है तो 3 अपका अलेविन हो जाएगा N प्लस 3 अब T की वैलू को यहां पर भुटब करना है तो T ये अच्छी आपने क्या लेख किया था अर्यों के बहुत एच्छा कुश्चन है कि कुश्चन नमर 33 आपका है कास्ट 2 एक्स कास्ट 4 एक्स कास्ट 6 एक्स देखिए ना तो ये टीम अन्टी लेट करने पर आगे पढ़ रहा है और ना ही पिसी फर्मुले से आगे पढ़ रहा है तो मैं आपको दादी थोड़ा इस्पिसल टाइप के कुश्चन होती है इसमें आप टू कास्ट एक्स बी का फार्मुला लगाएंगे देखें टू कास्ट एक्स बी का फार्मुला क्या होता है टू कास्ट एक्स बी फार्मुला होता है कास्ट एक्स बी और प्लस आपका होगा A-B तो पास एक कॉस भी फामुला होता है कॉस A-B प्लस कॉस आपका होगा A-B इस पार्मुले को मैं यूज आपके करूँगा और वेरी-वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट आपका इस पार्मुला है बहुत सारे ट्रशनों में इसका उप्योग हुआ है टॉप रिवेज आपका पर्मुला है तो जब तक फार्मुले आपको लग नहीं होंगे इंट्रिकेशन समझ में नहीं आएगा मैं पहले भी कह चुका हूं टिकना मेटिकल फार्मुले इंवर्स की फार्मुले हर तरह की फार्मुले आपको क्यों होने चाहिए तभी आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि तो देखें मैंने हाइर एंगल को सबसे पहले लिया लार्जर एंगल को वन बाई टू कॉस सिक्स एक्स और पास्ट टू एक्स टू इंटू और इसको मैंने बिल्कुल बाहर रखा किसको कास्ट टू अज़िए कि इतने में आप टू कासे कॉस भी तू कासे कॉस भी तू कॉस ए कॉस भी अपलाई करें तू कॉस ए कॉस भी तो फर्मला च्छा होता है आपके सामने रिखा हुआ है ज्यंदे टू कासे कॉस भी होता है कॉस ए प्लस भी प्लस पास ए माइनस भी जो पहले उसको आप ए रिट करेंगे जो बाद में उसको आप बी रिट कर लेंगे तो देखें कॉस ए प्लस भी ए प्लस भी प्लस प्लस कॉस ए मैंने पहले गाता न इसको बाल लगे बनबाई टू आपका अपने प्लेस पर लेंगे शिक्स प्लस तू आपका हो जाएगा कॉस ए टैगे। 6-2 कास 4x और कास 4x आपका अल्रडी यहांपर देखिए बाहर है अब इस कास 4x का अंदर रटी प्राइब लिए तो 1 by 2 कॉस 3x इंटू कॉस 4x इसमें रहा है 1 by 2 कास 4x इंटू कास 4x समझें इसका इसमें मुटिप्लाइब किया यह आया इसका इसमें मुटिप्लाइब किया तो आपका यह आ गया ठीक दोनों को अब देखिए यह जो है इसमें एक बार फिर तो अगर सकते हैं और यहां पर इवन ने क्या किया 1 by 2 into 1 by 2, 2 से multiply कर दिया, 2 cos 8x, cos 4x dx, इसको अभी साथ करते हैं, पहले इसी ज़रा देख लिए, 1 by 4 हो गया, जैसे formula अप्लाई करेंगे, cos, a plus b, plus cos आपका, a minus, packet close, यह सब बताता हूँ है, पहले इसको देख लें, इस पार्ट को पहले देख लें, यह cos आपका क्या आजिया है, 12x, और यह प्लस cos इतना आगया, 4x and gold x, इसको समझें, cos x कार्ट differentiation क्या होता है, cos x का होता है, sin, but 1 upon, ठीक है न, सब्सक्राइब करते हैं, तो इसको कहीं पर एंगर को आप पी लेट करके कर सकते हैं, फिर यह 1 by 4, और आपका sin 4 है, तो यह सब यह पार्ट आपका मैंने सब्सक्राइब के लिए, सब्सक्राइब कार्ट आपको दे रहा हों, इसको पहले आपको समझना पड़ेगा, cos 2x टाइब कामदा होता है, 2 cos square x minus, समझें, जब यहां 2x होता है, अब जो देखें, यहां पर कितना है, यह 4x है, कितना इंपिट होगा, तो 2 cos square x, इसको 2 आपका 1 इज़र बेज दें, तो 1 प्लस आपका cos 2x, 2 cos square x equal आपका 1 plus cos 2x, यहां पर और कॉला विसे ज्यान देजिए कि cos square x equal, 1 by 2 हो जाएगा, 1 plus cos 2x, ठीके ना, cos square x equal हो जाएगा, 1 by 2, 1 plus cos 2x, अगर यहां पर x है, तो यहां 2x है, यहां पर 2x होगा, 4x हो जाएगा, यहां 4x है, तो यहां irkt x हो जाएगा, डबूल हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, ठीकर, तो अब जाएगा, दो जाएगा, यह तो इस्टेप आपका था, यही, 1 by 2 पहले से था, और cos square x की लिएगे, देखिए cos square x, तो 1 by 2, अब एंगल को समझे, यहां 4 है, यहां 1 है, 1 है तो 2 है, 4 है तो जाएगा, 8, 1 plus cos 8x dx, इसी दिए मैंने कहाता है, इस पार को मैं अलग से साहब करता हूँ, अब देखिए integration की बात आगे, 1 by integration x हो गया, cos का sign value होगा, cos x कर्चा होगा, sin 8x होगा, but 1 by 8, and plus, अभी इसी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब integration होगा, तो भी शूरी बिल c add करेंगे, तो plus 1 by 4, x plus 1 by 8, sin 8x, and plus c, तो यह इसका exactly answer है, आरे होगे, तो आपने देखा कि 33 तक पहुंच गए हैं, यहाँ पर 38 नमबर तक कुश्चन है, फोर कुश्चन में आपको भी और टीज करता हूँ, जिससे कि आपकी exercise फिनिस हो जाए, तो एक्स माइनस 1 अपान है, आपका x की पाउड को माइनस x माइनस 1, यह पुश्चन नमबर आपका 34 है, जिकि जब भी इस चलिए का case आता है, तो मैंने आपको बताया था कि फर्मला होता है, वन अपान root x, वन अपान root x का integration होता है, टू रूट x, वन अपान root x का integration क्या होता है, टू रूट x होता है, यह आता है, तो मैं इसको इसमें डवलब करूँगा, single variation same parameter गनाएँगे, तो इसको मैंने क्या लिए लेट किया कि एसकी पावर 2-1 को आपने थी लेट किया ठीक है इसको मैंने आपट लेट किया तो मैं आपको उतार आहूं कि यह सर्क्यूं है इसके लिए इंट्रीएसन की basic parts को देखिए basic parts को तो x square का 2x हो गया 1 का x का 1 हो गया और dx इसकर 2 आपका dt तो तो इनो डाउट यहां पर ध्यान दीजिए 1 upon root t dt हो गया यह देखिए 2x minus 1 dx 2x minus 1 dx इसकर 2 यहां पर dt हो गया आप देखिए 1 upon root t का 2 root t and plus c 2 root t तीक पर आपका x square minus x minus 1 and plus c बहुत अच्छा समस्ता कॉस की पावर 4x कॉस की पावर 4 2x dx मैंने आपका 2x को t लिख किया तो dx इक पर आपका 1 y to dt आ गया अब देखिए इसा करते हैं कि क्या हो जाएगा कॉस की पावर 4 t और dt बट 1 by 2 आपका है आपका कास की पावर 4 को मैंने कास स्कॉयर x का होल स्कॉयर का अब इसको आगे कैसे साल करेंगे तो इसके लिए आपको फिर बताता हूं कि मैंने बताया था उस चीज़ को फिर से देखें कास्ट टू आपका है कास्ट स्कॉयर x 2 स्कॉयर x इसको इए क्या इसनुन ट्रांसकर करें घर 1 अपका क्स2 x 2 गोपना हु кому इसको इनुन दिसको इसके एक बताओ सब्सक्राइब होता है यहां पर दोर से देखिए कास स्काइब टी है कास स्काइर अगर आपका टी है तो मैंने कुछ नहीं किया इस भालू को यहां रखा वान वाइटू वान प्लस कास क्या हो जाएगा कट्सक्राइब तूटी अपूरे का होल स्काइर अधिट है तो वन वाई टू वन बैस टू का इस्काइर करेंगे तो वन वैं फोर हो जाएगा यह आ जाएगा one प्लस ए गोश्ट टी का होल स्काइर अधिट वन वाई यह मूरी इस फोल इसकॉर को आप यह ब्रेग करते हैं यह प्लस दिक और स्कॉयर और जैसे आप प्लस 20 स्कॉयर करेंगे तो थीं के प्लेश पर कास्टो टी है कि स्कॉयर प्लस दी स्कॉयर टू एभी करेंगे तो टू कॉस्ट टी आपका यहां मडेटी हो जाएगा तो सो भी नो डाउट अब इसको हम यहां पर integration कर सकते हैं Integration यहां पर आसानी से हम कर सकते हैं आर ही ओके अब देखना है कि one time integration भी हो जाएगा इसका भी हो जाएगा बट इसका नहीं हो पाएगा कि है वन गाई क्या हो गया टी है वन का इंटीरिशन च्प्रेशन च्राइबर टी और ट्रू काइट टू टू ट्य है इसका हो जाएगा साइंट ओस इस मुझा जाएगा अभ बचाएए इसको बनकुल अलग यह जाए वन भाइए वन मा एक टू टू कि अब देखिए फिर एक बार स्वाला बनाएं यहां पर आप देख रहे हैं कि जब काश स्कॉर एक्स है यहां टू टी इसना हो जाएगा फूर हो जाएगा कि इतना हो जाएगा फूर काश 4T and dt तो 1 by 8 वन का इंटी इसन टी हो गया इसका साइन 4T and 1 upon 4 प्लस यह ठीक है यह आपका ऐसे है यह ती जाएगा वन वाई एक टी अब टी की वह बुटक करना है ती को लाटा क्या था टू एक तो में नो डाउट इसके प्लेश्पर टू एक रहें तो 1 by 8 टी को टू एक यहां टू एक रखते हैं तो साइन 4 एस हो गया वन वाई एक टी को टू एक टू एक टू एक टू जाएगा 1 by 4 sin 8 x n plus c आई ओके इतला से वाई उन वाई एकडी की वैल पुटा करती है इस एक उच्छना का फिनिश पुटा है पुस्च नमबर 36 कास्ट क्यूब 3X प्लस 5DX मैंने इसके एंगल को यहाँ पर लेट किया 3X प्लस 5 को जैसे ही मैंने एंगल को यहाँ पर ती लेट किया तो देखे 5 का 0, X का 1, 3DX इकवल आपका DT हो गया इसका डिएक्स इक्वल आपका डिएक्स इक्वल आपकर 1 अपान 3DT यह इसका डिफिंस्टेशन हो गया अब देखे तो तो लो डाउट वन वाई 3 कॉस्ट स्क्वाइर को वन माइनस साइन स्क्वाइर को क्या रिटिन कर सकते हैं और इंटू में आपका कॉस्टी आपका पता था कि पावर ट्रंक्स को पी रिट करते हैं तो यहां पर साइन टी को जो है टी रिट करना है लेकिंटी पहले से है तो इसको कुछ थोड़ा सा अलग रिट के वाई रिट कर लेट साइन का क्या होगा कॉस्टी डिटी और यह आपका डिवाई आरे ओके तो तो सुनो डाउट वन वाई थ्री वन वाई आपका हो गया थ्री और हमें यह ज्यान देना है साइन यंटी को आपने क्या लेट किया है वाई उस साइन डी को आपने वाई रिट किया और यह बन गया डी अंदेक्जल सेय प्ारमेट में हैं अब आसानी से कर सकते हैं तो 1 1 3 1 कर गया ही और यह उः कीजिड्यीट हो गया 3 &adular प्लस ती य के प्लेश पर आपने यह देखे यह हो जायगा साइन कि कि 1 वाइं थ्री और साहीं क्यूब टी एंड फ्लस फी अब ती के अपले प्लेश पर आपने क्या रेट किया था उपर देखिए 3x plus 5 1y3 sin 3x plus 5 minus आपका 1y3 sin cube 3x plus 5 and plus 6 यह इसका exactly answer है यह question number आपका 36 यहां पर complete होता है question number 34 आपका है Cekki power 4x into 10x dx वेने बताया है integration के variation में power 4 x cube 2 है power terms को Trate करते हैं power terms को क्या लेट करते हैं Trate करते हैं so no doubt देखिये मैंने power terms को अगर T rate करता हो तो T की power यह 4 हो जाएगा तो Cekki Cekka को मैं T rate करता हो तो देखिये power 4 हो जाएगा सब्सक्राइब करने पर यह साल नहीं हो रहा है तो इसको तो इसको से क्यों कर दिया और इंटू आप पर मैंने किया स्टेक्स इंटू टैने अब देखिए अबें अगर अगर शेटेक्स को मैंने आपका टेक्स को Speech डिया अगंफू टेक्स का इसकी इंटू चैने और डी-डी ऐसी इसको आपका बीडिडियी इसका इसका धिया इसका इंटू आपका कि अगया बीडिडियों इसका इंश्रीगेशन क्या होगा ती की पावर 4 अपान 4N प्लस C तो ती की वैलू आपने क्या रखी सेट की पावर 4X हो जाएगा अपान 4N प्लस C आर ये ओके ये कुशन नम्र आपका 37 कंप्रीट होता है